दिवाली आ गई है और मोतीचूर के लड्डू ना बने हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो आज हम बनाएँगे मोतीचूर के लड्डू। ये देखिए कितना सॉफ्ट और कितना रसीला बनकर लड्डू तैयार हुआ है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Hey everyone, welcome to my kitchen. Hope all are you doing well. तो इसके लिए मैंने मूंग का दाल एक कटोरी लिया हुआ है। आप चाहें तो मूंग या चना कोई सा भी दाल यहाँ पर ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो बेसन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बेसन को हम लोग डायरेक्टली भून के बनाते हैं, ये थोड़ा सा प्रोसेस अलग है। तो इसको मैंने सोख होने के लिए रख दिया है दो घंटे के लिए। दो घंटे बाद मैंने चेक किया तो दाल देखिए हो गया है। अब हम क्या करेंगे ना, इसका पानी निकाल लेंगे। इसका पानी हमको अच्छे से निकाल लेना है, इसमें थोड़ा भी पानी नहीं रहना चाहिए। जब तक पानी निकलता है हम यहाँ पे थोड़े ड्राई फ्रूट्स काट लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे बादाम लिया है, छः सात बादाम ले लीजिए और छः सात काजू ले लीजिए। और काजू को मैंने ऐसे बीच से स्लिट कर दिया है। और जो बादाम है ना, उसको भी हम ऐसे दो तीन पीस में कट कर लेंगे। और अब देखिए पानी निकल गया है तो हम क्या करते हैं ना, मिक्सर के जार में इसको डाल करके ग्राइंड कर लेते हैं। लेकिन याद रखना है कि हमें इसे बिल्कुल महीन नहीं पीसना है, इसको हमें थोड़ा दरदरा ही रखना है, यानी कोर्सली ग्राइंड करना है। ये देखिए अभी हम इसको ना थोड़ा सा और पीस देंगे। तो हमें ये चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना है, बहुत महीन नहीं करना है। ये देखिए अब बिल्कुल परफेक्ट बन गया है, इसको हमें निकाल लेना है। ये आपको देखकर समझ आ रहा होगा कि हमें कितना महीन करना है। तो अब हमने कढ़ाई में एक चम्मच घी लिया है और इसमें मैंने ये कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं, इसको हमें भून लेना है। अब हमें क्या करना है ना कि कढ़ाई में हम चार से पाँच चम्मच घी लेंगे और ये जो दाल थी ना, इसको हमें टिक्की के शेप में बनाना है। ऐसे ये टिक्की के शेप में रहेगा ना, ऐसे चिपटा, तो ये जल्दी से पक जाएगा, इसलिए मैंने इसको ऐसे बनाया है। तो हम क्या करेंगे ना, इन सबको हमें अच्छे से पका लेना है। इसको हमें बहुत लाल नहीं करना है, येलो ही रखना है। और इसको फ्लिप करते हुए हमें दोनों साइड से अच्छे से इसको पका लेना है। दोनों साइड से पक चुका है, अब हम इसको निकाल लेते हैं। ये बहुत लाल नहीं है, येलो ही रखना है, बहुत ही परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। अब हम क्या करेंगे, बाकी के बचे हुए दाल को भी इसी तरीके से टिक्की बनाकर छान लेते हैं। एक मैं आपको यहाँ पर तोड़कर दिखाती हूँ, ये देखिए कितना सॉफ्ट और अच्छा बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब ये बाकी के जितने भी हैं ना, इसको हम ऐसे तोड़ करके मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके फिर से दरदरा पीस लेते हैं। ये देखिए ऐसे, अब हम इसको निकाल लेते हैं। इसको देखकर कोई भी नहीं कह कह पाएगा कि ये बूंदी नहीं है। ये देखिए बिल्कुल बूंदी जैसा ही दिख रहा है ना। हमने इसको बिना झाड़ कर बनाया है, झरने पर झाड़ा नहीं है।
ये बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई में तीन से चार चम्मच घी डालकर इसको भून लेना है। इसका कलर जब तक कि गोल्डन ना हो जाए। यहाँ पर मैंने इसको लगभग दस मिनट भुना है। इससे इसका कलर चेंज हो गया। ये देखिए, अब हमने कढ़ाई ली है और इसमें एक कटोरी चीनी डाल दिया। मतलब दाल जितना लिया था ना, उतना ही मैंने यहाँ चीनी लिया है और आधी कटोरी पानी लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप अपनी मिठाई में कलर डालना चाहते हैं तो इसी स्टेज पर आपको थोड़ा सा कलर ऐड कर देना है, बट मैं कलर यूज़ नहीं कर रही हूँ। ये देखिए गाढ़ा हो गया है, चिपक रहा है। बस अब हमको फ्लेम ऑफ कर देना है और इस चाशनी को हमें इस बूंदी में डाल देना है। ये देखिए, अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो चीनी है ना, चाशनी, वो बूंदी में बिल्कुल अंदर तक चली जाए। और ये देखिए इतना सूखा भी हो गया है। तो इस स्टेज पर हम इस गैस बंद करके इसको निकाल लेते हैं। अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब हमने हाथ में घी को ग्रीस कर लिया है और अब हम लड्डू बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, बस ऐसे हमें करते हुए लड्डू को बना लेना है। दबा दबा कर लड्डू को हम बना लेंगे यहाँ पर ताकि ये टूटे नहीं। इसी तरीके से हम सारे लड्डू को बना लेंगे। और हमने जो ये ड्राई फ्रूट्स लिया था ना, इसको हम ऊपर से ऐसे चिपका देते हैं। ये देखिए कितना परफेक्ट लड्डू बनकर तैयार है। लग रहा है ना टेम्पटिंग। चलिए मैं एक लड्डू आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए, देखिए कितना टेस्टी और जूसी दिख रहा है, बहुत ही स्वादिष्ट, बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। हैप्पी दिवाली।